डॉक्टर अनिमेश, एंजियोप्लास्टी और बाइपस सर्जरी में कौन सा उप्चार हार्ट अटेक मरीजों के लिए जादा फाइदमन साबित होता है? एंजियोप्लास्टी और बाइपस सर्जरी के मुकाबले एक सिंप्लन प्रोसेस है जिसमें मरीज को बहुत कम समय कंपरेटिबली अस्पताल में रहना पड़ता है प्रोसेजर के दौरान ऑपरेशन के दौरान होने वाला ब्लड लॉस बहुत कम होता है किसी प्रकार के चील फ पर कुछ प्रमॉक्ताइब दौक्टर निमेश यदे किसी हार्ट अटाइक पेशिंट में पहले बाइपस सर्जरी हो चुकी है तो क्या उनमें एंजियोप्लास्टी से एलाज मुम्किन है हाँ काफे सारे पेशंट ऐसे होते हैं इनमें बाइपस सर्जरी होने के बाद चात सर्जरी होता है और हट अटाइक के सिंटम के साथ हमारे सुकाल में आते हैं ऐसे मरीदों में जो आफिकर करके देखते हैं तो हमें कभी कभी दिखाई पड़ता है कि जो हर्ट के अपनी नसे थी वो तो पहले से बंद पढ़ी ही थी इसके कारए उनका बाइपास ऑपरेशन अटाइब दोरान जो ग्राफ्ट लगाया गया थे और कभी कभी ग्राफ्ट के बंद हो जाने की वज़ए से हट अटाइक रेगा ता है और हमारे पास आया था उसको साथा आट साल पहले बाइपास दोगी थी और तो आया था तो उसको चाती में बहुत देज दर्द हो रह तो अने इनिषान सामने हाया थी, फिर प्रेशर उसका कम चल गया था लएकी, जिल खंदा रजा चल लगी थी, वह इसका राफी में था, तो हमें उसके अरजन परएंट अथी की ही, तो हमें पाया कि जो घर देखना सुन्हील हे उसमें जो ग्राफ लगा गया, वह आट नौ स जिसमें हाडवेर जो इसके जाता है वह थोड़ा अलग होता है उसमें हम एक अलग से छलनी का इस्ते होते हैं इसको छाती में दर्थ होना बिर्कुल बंद हो गया और प्रेशर और उसका हर्ट रेट बिलिए नॉनमलाइड हो गया और इंडिपास्टिक होने के बाद तीसरे दूर्ट से इसके शुट्टी कर दो इस तरह के रख सब देखना को मिलते हैं और इंडिवेबर जल्दी से इस तो बाइपास के पेशेंट्स में भी इंडिपास्टिक के द्वारा जीवन को बचाया जा सकता है